दोस्तों, अगर आप भी टीम इंडिया को एक बेहतरीन टीम मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। दोस्तों, एशिया कप 2023 के सुपर फोर में आज भारत और पाकिस्तान के बीच महामुकाबला खेला गया, जिसमें बताएंगे आज के बड़े मुकाबले का पूरा हाईलाइट विवरण, साथ ही कौन सी टीम ने इस बड़े मुकाबले को अपने नाम कर लिया और कप्तान रोहित शर्मा, शुभमन गिल और विराट कोहली ने कैसे पाकिस्तान के खिलाफ पूरी तरह से ताबड़तोड़ बल्लेबाजी कर कर एक नया इतिहास रच दिया। तो पूरे हाईलाइट के साथ साथ आज का बड़ा मुकाबले में कौन सी टीम को जीत मिली है पूरा हाईलाइट बताएंगे। आप इस वीडियो को बिल्कुल मिस मत कीजिए, वीडियो देखते रहिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दबा लीजिए। दोस्तों, आज टीम इंडिया को पहले बल्लेबाजी का मौका मिला, जब टीम इंडिया की ओर से शुभमन गिल और साथ में कप्तान रोहित शर्मा बल्लेबाजी करने आए, जहां इन दोनों ने आते काफी ताबड़तोड़ बल्लेबाजी की और एक के बाद एक काफी अग्रेसिव शॉट लगाना शुरू कर दिया। जहां कप्तान रोहित शर्मा ने काफी शानदार बल्लेबाजी करते हुए अपना अर्धशतक पूरा किया। कप्तान रोहित शर्मा के साथ गिल ने भी अर्धशतक पूरा किया और टीम इंडिया ने बिना विकेट खोए सौ रन से ज्यादा बना लिए थे और टीम इंडिया की काफी शानदार पार्टनरशिप नजर आ रही थी। तभी जो है शुभमन गिल आउट हो गए, उसके बाद में कप्तान रोहित शर्मा भी आउट हो गए। टीम इंडिया को बैक टू बैक दो झटके लग चुके थे। उसके बाद में विराट कोहली और के राहुल बल्लेबाजी करने आए। टीम इंडिया का स्कोर एक सौ सैंतालीस रन हो चुका था कि टीम इंडिया ने चौबीस पॉइंट एक ओवर का खेल खेल लिया था। उसके बाद में बीच मैदान काफी बारिश देखी गई और बारिश के हालात इतने थे कि आगे का बड़ा मुकाबला शुरू होने में काफी टाइम लगा। जब कप्तान रोहित शर्मा तो आउट हो चुके थे, लेकिन विराट कोहली और के राहुल आगे की बल्लेबाजी का इंतजार करते रहे, लेकिन उसी दौरान बारिश इतनी तेज आई कि आज यह बड़ा मुकाबला नहीं हो सका और बारिश के चलते मुकाबले को रद्द घोषित कर दिया गया। साथ ही इस बड़े मुकाबले में अभी कोई भी टीम को जीत नहीं दी है। यह बड़ा मुकाबला ग्यारह सितंबर को खेला जाएगा, उसके बाद में डिसाइड होगा कि कौन सी टीम इस बड़े मुकाबले को जीत पाती है। दोस्तों, आपको क्या लगता है टीम इंडिया इस बड़े मुकाबले को जीत पाएगी नहीं जीत पाएगी? कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए और इसी अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें।